तो नमस्कार दिस इस रिंकू मौरिया और वेलकम टू इन्वेस्टिंग विथ मौरिया जी चैनल Mr. B और Mr. D जो है ये जानना चाहते हैं कि हमें कौन से प्लान में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जिससे कि हमारा जो रिटार्मेंट है बुढ़ा पर अच्छे से कट सके हमको हर महिने एक recurring income मिलता रहे और हमारी जो main capital है वो भी सुरच्छित रहे उस पे भी return बनता रहे और एक time के बाद यदि हम उस पैसे को जो मेरा इकठा हो जाए दिम निकालना चाहें तो हम उसको निकाल सकें तो दोस्तों इस प्रकार का जो plan होता है उस plan को कहते है systematic withdrawal plan जी हाँ दोस्तों इस वीडियो में हम systematic withdrawal plan के बारे में बात कर रहे हैं तो जो लोग retire हो चुके हैं उनके लिए hybrid fund काफी अच्छा होता है तो यहाँ पे Mr. B और Mr. D की बात की जा रहे है अब Mr. B जो है SIP करना चाहते हैं 3000 रुपीस पर मन्त का तो हम यहाँ पे एक SIP plan जो hybrid का टेगी का हमने चूज किया हुआ है आप सभी के लिए नाम है ICSI Prudential का equity and debt fund तो इस equity and debt fund को हम एक बान analysis करेंगे कि यदि आप 3000 रुपे पर मन्त के SIP करते हैं तो आपका अगले 20 साले 22 साल का जो goal है उसमें कितना पैसा आपका बनेगा उसके बाद आप SWP किस तरीके से लगाएंगे और उस पे आपको कितना benefit मिलेगा तो हम बात कर रहे थे ICSI Prudential Mutual Fund का equity and debt fund तो इस fund को एक बार हम यहाँ पे study कर लेते हैं कि पिछले 3 years में इस fund ने 26.22% का CAGR generate करके दिया हुआ है और यदि पिछले 5 years की बात की जा तो 19.33% का CAGR इसने generate करके दिया हुआ है और maximum की बात की जा तो 17.4% का CAGR इसने generate करके दिया हुआ है 17.4% का CAGR यह एक hybrid fund है लेकिन hybrid category में भी इसने काफी अच्छा return जो है generate करके दिया हुआ है तो इसका आप देख सकते हैं fund size 26,000 क्रोड रुपे की fund size है और यह जो एक aggressive hybrid fund है तो expense ratio 1.1% का expense ratio है जो benchmark है जो क्रिसिल hybrid 35, 65 aggressive index इसका benchmark है तो इसके portfolio की बात की जाए कि जो भी पैसा इसमें आपका चाहिए लंसम जाए या फिर S.I.P की थ्रू जाए तो वो कहां पर investment इसका किया जाए तो आप देख सकते हैं कि equity में तकरीबन 66,56% का investment इनका है इसके बात government security में 12,69% का investment है cash में भी कुछ पैसे रखते हैं कल के debt में यदि किसी भी person को पैसा withdraw करना पड़े तो cash में कुछ portion रखा जाता है थी वो mutual fund manager जो है उसको cash से ही उस पैसे को redeem करके units आपको दे देता है corporate debt में 5.39% का है rights में 3.84% है five more में आप जाएंगे तो treasury bill में 2.27% REIT याने real estate investment trust यानि कि आप indirectly real estate में भी आप investment करते हैं mutual fund के थुरू है commercial paper हो गया certificate of deposit हो गया तो इस तरीके से इन्होंने अपने इस portfolio को design करके रखा हुआ है तो आप जो भी इसमें करेंगे आपका पैसा इस तरीके से इसमें allocate किया जाएगा यह जो overall आपने देखा सेक्टर वाइज allocation भी आप देख सकते हैं कि government security में 14.96% पैसा allocated है प्राइवेट बैंक्स में पावर जनरेशन में टेलीकॉम सर्विसेज में मिस्लेनियस में भी पैसे यहां पर जो है डाइवर्ट किये गए हैं और यहां पर यदि आप और भी इसको डिटेल में देखना चाहते तो आइटी में भी पैसे इसमें डालेगा ओयल एंड गैस में भी है इन्वेश्मेंट और ब्रोकरेज में फार्मा सीटिकल्स में मतलब जितनी भी यह लगभग ओवर दाइवर्सीफाइड यह म्यूच्वल फंड है मतलब हर एक सेक्टर में जो पैसा है एलोकेट किया गया है ताकि आपको किसी भी पार्टिकुलर सेक्टर में दी लॉस भी होता है तो बाकी सारे सेक्टर्स अच्छे से पर्फार्में दी करते हैं तो आपकी लॉस जो है मिनि कर सकते हैं और अपने mutual fund advisor से भी आप सलाह ले सकते हैं क्योंकि hybrid category में काफी सारे mutual funds हैं तो आपके लिए जो suitable होगा आप उसको select करके आप उसमें अपना investment कर सकते हैं तो holding की बात किया तो लगबग 103 company में पैसा invested है इस particular mutual fund का यहाँ पे देख सकते हैं टॉप जो company NTP, IC, IC, BC, Bank, भारती, Airtail, ONGC, Reliance Industries यह सब company में पैसा जो है invest किया गया है तो आप यदि इसमें investment करते हैं तो आपका पैसा जो है काफी हद तक जो है safe रहता है क्योंकि बड़ी companies में पैसा invest किया जाता है और track record है बड़ी company का जो की reputed company होती हो past में काफी अच्छे से वो manage करके चलती है परसेंट हमने यह पर इंटर किया हुआ है जो return ICA से prudential equity debt fund ने generate करके दिया है 17% का CAGR उससे हम 1-2% margin लेके चलते हैं क्योंकि यदि आप 2% का margin लेके चलते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा क्योंकि आप analysis उसी particular rate से आप करके कर रहे हैं आपको 2% extra मिल्या वह बात की ब रग दिया और उनकी age थी 28 years तो अगले 22 years में जब maturity होगी तो यहां पर जो Mr. B है उनको उनका जो amount investment हुआ 7,92,000 रुपीज का amount invested है गेंज जो हो रहा है 54,19,997 रुपीज का हो रहा है total जो value आएगी इनकी 62,11,967 की आएगी तो हम यहां पर एक लमसम 60,00,000 रुपीज माल ले देते हैं कि Mr. B के भी hand में SIP करने से लगभग 22 साल बाद बनेगा मतलग उनके retirement के एस सक 60,00,000 रुपीज उनका बन जाएगा और Mr. D का भी 60,00,000 रुपीज तयार रखा हुआ है तो आपने देखा कि Mr. B के पास भी Mr. D के पास भी 60,00,000 रुपीज लंसम amount अब आच चुका है अब S.W.P. प्लान को ये चाते हैं हर महिने मंतली इंकम भी करना चाते हैं और साथ में ये जो है एक मोटी रकम भी एक टाइम के बाद विड्रौ करना चाते हैं तो दोस्तों अब हम देखेंगे किस तरीके से S.W.P. वर्क करता है आप जो भी retirement की प्लानिंग कर रहे हैं या है और जो मिंश्टर सी रिटार्मेंट की प्लानिंग कर रहे थे हैं साइपी कर रहे थे उनका भी लगबख 62 लाग के आसपास साइपी कल्कुलेट होकर क्या रहा था और चालीस हजार उपे पर मंथ हम विड्रौ करते हैं और जो एक्सपेक्टेड रेट है ना रेट आफ र करने को मिलेगा तो यहां पर देख सकते हैं कि टोटल आपने 96 लाक रुपीज आपने विड्रौ किया आपका फाइनल वैलू पांच करोड़ 66 लाक रुपे उस टाइम पर रहेगा जो आप चाहे तो विड्रौ कर सकते ने तो आप उसको वैसे ही छोड़ सकते हैं और अपने इस विड्रौ अमाउंट को आप बढ़ा भी सकते हैं यदि आप अपने अमाउंट को 50,000 रूपीज भी आदी आपने कर दिया तो लगभग यहां पर देख सकते हैं एक करोड़ 20 लाके दिया विड्रौ करेंगे तो भी यह अमाउंट आपका फाइनल वैलू रहेगा तो जो रीटर्न आपका जनरेट हो रहा है दोस्तों आप कोशिस करिए कि अपने वैलू का आठ से दस परसेंट के बीच में भी अधिया विड्रौ करते हैं तो भी आपका यह जो अमाउंट है काफी लंबे टाइम तक सस्टेन रहेगा और चलता ही रहेगा तो इस तरीके से एस भारत थैंक यू सो मुच पर वाच इस वीडियो